अस्सलाम वालेकुम, welcome back. Today our topic is menu link. तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से हम मेन्यू नेम चेंज करते हैं और चेंज करने के बाद अगर अब हम इन नेम पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमें ये किसी और ही वेबसाइट से रीडायरेक्ट करवा रहे हैं, तो हमें तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो हमने क्या करना है, इन लिंक्स को किस तरह से हटाना है या रिमूव करना है, आज हम आज की वीडियो में हम यही देखने वाले हैं। एक दफ़ा मैं इसको न्यू टैब में भी ओपन करके दिखा देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। ये देखिए न्यू टैब में भी ओपन किया तो वो इस लिंक से या इस वेबसाइट से हमें रीडायरेक्ट करवा रहे हैं। हम इसको करते हैं साइड पे और आते हैं अपनी कोडिंग पे। थोड़ा सा इसको करते हैं स्क्रॉल डाउन और यहाँ पे देखें ये हमें मिल गया नेम। हमने क्रोम बुक वाला नेम ओपन किया था, हमें इस वेबसाइट से रीडायरेक्ट करवाया। यूआरएल भी देख लें उसका और यहाँ पे देखें क्रोम बुक वाला जो है उसमें ये देखें ये जो रेड कलर में होता है ना, ये होता है यूआरएल, जो आपको रेड कलर में H T T P S से लेके एच टी एम एल तक होगा ना, इसको आपने रिमूव करते जाना और यहाँ पे आपने हैश लगाते जाना है। अब इसको करते हैं हम सेव और प्रोसेसिंग हो रही है तो आप देख सकते हैं इसको हम करते हैं क्लोज़। अब आते हैं हम अपनी वेबसाइट पे और यहाँ पे देखें अब हम क्रोम पे अभी भी एक दफ़ा क्लिक करके मैं दिखा देती हूँ, करते हैं तो ये देखिए इस वेबसाइट से हमें रीडायरेक्ट करवा रहा है। अब हम करते हैं अपने स्टोर को रिफ़्रेश और इस पे दोबारा क्लिक करेंगे तो ये जो बटन है, अब ये जो क्रोम बुक्स वाला मेन्यू बटन है, अब इस पे क्लिक करेंगे तो ये कोई वर्क भी नहीं करेगा। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं कोई भी एक्टिविटी नहीं प्ले हो रही। लेकिन अगर हम यहाँ पे स्मार्ट वॉचेस पे करते हैं क्लिक तो यहाँ पे अभी वर्क हो रहा है। अभी ये देखें वाई टी चैनल यहाँ पे ओपन हो गया, उन्होंने वाई टी चैनल का लिंक लगाया हुआ है theme वालों ने, तो हमने इसको भी रिमूव करना है। इसके बाद अगर हम आते हैं टैब्स पे तो टैब्स पे भी क्लिक करके देखते हैं तो यहाँ पे भी देखें उन्होंने हमें यहाँ पे किसी और वेबसाइट से रीडायरेक्ट करवा दिया। तो हमने क्या करना है, इनको रिमूव करना है। इसके बाद एसेसरीज़ पे देखें, ये देखें यहाँ पे जो नीचे पिक्चर्स शो हो रही हैं ना, इसको भी हमने हटाना है यहाँ से लिंक, और हटाने के बाद हम देखेंगे कि देखिएगा यहाँ पे कोई भी पिक्चर शो नहीं होगी। अब हम इसे करते हैं साइड पे और यहाँ पे देखिए अपनी कोडिंग में आते हैं और यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमने जो नेम दिए हैं वो नेम देखते जाना है और आपने यहाँ से रिमूव करते जाना है लिंक को। जो भी लिंक लगा होगा आपने उसको रिमूव कर देना है इस तरह से। यहाँ पे हैश लगाते जाना है लिंक की जगह पे और आप और यहाँ पे जो भी कॉमास होंगे आपने उनको रिमूव नहीं करना, जस्ट आपने लिंक को रिमूव करना है। मैं अब कर लेती हूँ जल्दी जल्दी से लिंक को रिमूव। ये देखिए ये जो है ये है सब हेडिंग वाले लिंक। वहाँ पे जो हमने सब हेडिंग में नेम दिए हैं ना, पावर बैंक और वहाँ पे फ़ोन कवर्स, हैंड फ्री, इनमें भी लिंक लगे हुए हैं। इन लिंक्स को भी आपने रिमूव करते जाना और हैश लगाते जाना है। मैं इसको जल्दी जल्दी से कर लेती हूँ रिमूव।
यहाँ पे देखें एसेसरीज़ में जो है ना, यहाँ पे एच आर ई एफ के आगे जो है उन्होंने खुद ही हैश लगाया हुआ है। आपने भी ऐसे ही करना है, रिमूव करते जाना और हैश लगाते जाना है। हम इसमें बाद में करेंगे, इनमें अपनी प्रोडक्ट्स का लिंक इसमें ऐड करेंगे या अपने पेजेस का लिंक ऐड करेंगे, ताकि अगर कोई इन बटन्स पे क्लिक करे मेन्यू बटन पे तो वो डायरेक्ट रीडायरेक्ट हो जाए हमारे नेक्स्ट पेज के साथ, ठीक है। तो अभी हम इसको करते हैं रिमूव, और हमारे लिंक तब लगेंगे जब हम पोस्ट अपनी क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। तो इसलिए अभी यहाँ पे हमारे पास लिंक अवेलेबल नहीं है क्योंकि हमने पोस्ट अभी तक की नहीं है। तो पोस्ट अब हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में और देखेंगे कि वो किस तरह से हमने पोस्ट करनी है और किस तरह स्लाइडर शो करवाना है। अब मैं इसको कर देती हूँ सेव, लिंक हो चुके हैं सारे रिमूव, और यहाँ पे देखें सेव हो चुका है। अब स्टोर पे आते हैं और मैं एक दफ़ा इन पे आपको दोबारा से क्लिक करके दिखाती हूँ कि ये देखें हमें किसी और वेबसाइट या किसी और चैनल के साथ रीडायरेक्ट करवा रहा है। ये देखिए यहाँ पे वाई टी चैनल का लिंक लगा हुआ था, इसको हमने वैसे अभी रिमूव कर दिया, लेकिन अभी हमने अपने स्टोर को रिफ़्रेश नहीं किया, जिसकी वजह से अभी ये वही हमें लिंक दिखा रहा है। टैब्स पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए किसी और वेबसाइट के साथ रीडायरेक्ट करवा रहा है। अब एसेसरीज़ में अभी पिक्चर्स वगैरह शो हो रही हैं। रिफ़्रेश करने के बाद यहाँ पे ना तो कोई पिक्चर शो होगी जब सब हेडिंग शो होगी, और यहाँ पे भी क्लिक करने पे कोई भी वर्क नहीं करेगा ये बटन। ये देखें क्लिक करने पे कोई वर्क नहीं कर रहा। अब हमने जब अपनी पोस्ट क्रिएट करनी है तब इनमें हमने लिंक लगाने हैं। ये देखें अभी, और अगर एसेसरीज़ पे लेके जाएं तो देखें कोई इमेजेस यहाँ पे शो नहीं करवा रहा। अगर मोबाइल फ़ोन या एसेसरीज़ पे हम लेके जाते हैं कंसर, ये देखें यहाँ पे कोई भी इमेजेस वगैरह जो है वो शो नहीं करवा रहा, जस्ट नेम शो करवा रहा जो हमने दिए थे। अभी आप यहाँ पे देखें हमारे स्टोर पे मेन्यू कितनी है, अभी सिक्स मेन्यू है हमारे स्टोर पे। अगर आपको सेवन मेन्यू जनरेट करना हो, एड करना हो, तो आप किस तरह से उसे क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपने मेन्यू कोई क्रिएट करना है इस तरह का जिसमें सब हेडिंग इस तरह से आप चाहते हैं कि सब हेडिंग हो, जैसे कि ये मोबाइल फ़ोन और एसेसरीज़ में है, तो उसके लिए आपको कितनी कोडिंग और किस तरह से कॉपी करनी है और नेक्स्ट आपको पेस्ट करनी है, ठीक है। हम चाहते हैं कि मोबाइल फ़ोन और एसेसरीज़ के सेंटर में हम एक और मेन्यू जनरेट करें जिसमें सब हेडिंग हो, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखें मोबाइल फ़ोन के बाद स्पेस देंगे और यहाँ से देखें मोबाइल फ़ोन वाली कोडिंग आप देख लें कहाँ से कहाँ तक मैंने कॉपी की है। इतनी आपने कॉपी करनी है और कॉपी करने के बाद नीचे आके करनी है पेस्ट, और पेस्ट करने के बाद आप देखें कि यहाँ पे देखें, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन नेम है मेन्यू का और सेकंड भी यहाँ पे क्या है मोबाइल फ़ोन है। हमारे पास दो मेन्यू मोबाइल फ़ोन के नेम से हैं। और अब हम इसको करते हैं हम सेव। सेव करने के बाद इधर देखें साइड पे आप स्टोर पे देखिए अभी यहाँ पे मोबाइल फ़ोन है। तो नेक्स्ट क्या है हमारे पास एसेसरीज़।
तो यहाँ पे हमारे पास कोडिंग में क्या है, हमारे मैं यहाँ पे वन टू करके भी एक दफ़ा कर देती हूँ। ये देखिए कोडिंग में हमारे पास मोबाइल फ़ोन के नेम से दो मेन्यू है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे मैं हाईलाइट भी आपको करके दिखा देती हूँ कि यहाँ पे देखिए हमारे पास एक मोबाइल फ़ोन है, दूसरा एसेसरीज़। अब हम क्या चाह रहे हैं कि यहाँ पे दो मोबाइल फ़ोन के नेम से मेन्यू जो है वो यहाँ पे शो हो। तो अब हम करते हैं इसको रिफ़्रेश और देखते हैं कि एसेसरीज़ से पहले दो दफ़ा mobile phone menu name show होते हैं। ये देखें दो दफ़ा यहाँ पे मोबाइल फ़ोन नेम शो हो गए हैं। अब हम आते हैं कोडिंग पे दोबारा और यहाँ पे मोबाइल फ़ोन रिमूव करते हैं सेकंड नंबर वाला, और यहाँ पे हम लिख देते हैं फ़ोन कवर्स, और इसको हम सेव करके देखेंगे कि क्या मोबाइल फ़ोन के बाद हमारे शो होता है या नहीं। इसको करते हैं सेव और मैं इसको कर देती हूँ यहाँ पे देखें हाईलाइट कि इन इस नेम को जो मोबाइल फ़ोन वाला सेकंड नेम है इसको हमने दोबारा चेंज किया और यहाँ पे कर दिया फ़ोन कवर, ताकि आपको अच्छे से डिटेल में समझ आ जाए। इसको करते हैं रिफ़्रेश और रिफ़्रेश करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मोबाइल फ़ोन हो गया। और उसके बाद अगर आप यहाँ पे सब हेडिंग वगैरह के नेम चेंज करना चाहें वो भी आप कर सकते हैं ईज़िली। अब मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आपने, मैं एक दफ़ा स्टोर को यहाँ पे ले आती हूँ और देखें यहाँ पे हमारे पास कितने मेन्यू थे पहले, सिक्स। अब इसको मैं देखें काउंट करके आपको दिखाती हूँ कि ये कितने बन जाते हैं। ये देखिए अब हमारे पास है सेवन। अगर अब आपको मेन्यू में कोई ऐसा मेन्यू क्रिएट करना है जिसमें सब हेडिंग ना हो तो वो मैं आपको बता देती हूँ ताकि आपको इजीली जो है पता चल जाए कि आपने किस तरह से करना है अगर आपको कोई और मेन्यू यहाँ पे जनरेट करना हो। आपने क्या करना है, अगर आपने कोई और सब मेन्यू के बिना आपने मेन्यू नेम जनरेट करना है या क्रिएट करना है, आपने क्या करना है, होम वाली कोडिंग को करना है कॉपी। अभी ये हम कहाँ शो करवाना चाहते हैं, यहाँ पे डिपेंड करता है कि आपने किधर करवाना है। मैं यहाँ पे देखें मोबाइल फ़ोन के बाद और फ़ोन कवर से पहले यहाँ पे मैं चाहती हूँ शो हो, तो आपने क्या करना है, जिसके बाद आप चाहते हैं ना शो हो, मैं यहाँ पे देखें मोबाइल फ़ोन है तो आप कोडिंग के बाद इंटर प्रेस करना है, नेक्स्ट आप लाइन पे चले जाएंगे इस तरह से, और आपने वहाँ पे आप उसको पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको करती हूँ एक दफ़ा सेव, आपको दिखाती हूँ कि ये देखिए होम, अभी उसका हमने नेम नहीं चेंज किया कोडिंग का, उसी तरह से नेम है। जस्ट मैं आपको दिखाने के लिए कि देखिए हाँ यहाँ पे वो ही नेम शो हो रहा है जो वहाँ पे है। यहाँ पे देखें अब हम चाह रहे थे मोबाइल फ़ोन और फ़ोन कवर्स के सेंटर में जो है हमें सब हेडिंग के बिना वाला जो है नेम मेन्यू वो शो हो, तो हम क्या करते हैं रिफ़्रेश करते हैं और देखते हैं यहाँ पे होम आया या नहीं आया। उस पर कंसर लेके जाएंगे तो वो कोई भी नीचे जो है अपनी लिस्ट वगैरह ओपन नहीं करेगा। ये देखें अब हम क्या करते हैं, अब हम आ जाते हैं अपनी कोडिंग में और यहाँ पे देखें जो होम है ना इसको रिमूव करते हैं और यहाँ पे हम कर देते हैं गेमिंग।
गेमिंग करने के बाद अब इसको करते हैं हम सेव। सेव करने के बाद देखिएगा कि होम का नेम चेंज होके गेमिंग में आता है या नहीं। हम करते हैं इस स्टोर को रिफ़्रेश और देखते हैं यहाँ पे गेमिंग, ये देखें यहाँ पे गेमिंग नेम जो है वो शो हो चुका है। इस तरह से आप इजीली अपने लिए मेन्यू अपने स्टोर के लिए जनरेट कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। अगर सब हेडिंग वाला करना हो तो सब हेडिंग वाला कर सकते हैं और बिना सब हेडिंग के करना हो वो भी कर सकते हैं। और मैंने कोडिंग एक दफ़ा दोबारा से हाईलाइट कर दिया, आप इस तरह से सब मेन्यू वाला कर सकते हैं और बिना मेन्यू के ये देखें ये वाली कोडिंग आप कॉपी कर सकते हैं, लाइक ये होम वाली जिस तरह से है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि हमने ये पोस्टिंग किस तरह से करनी है और किस तरह से यहाँ पे स्लाइडर शो करवाना है अपने स्टोर पे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।